नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rajniti Expert में। और आज हम जो हमने पिछले वीक शुरू किया था weekly current affairs, इसकी सीरीज़ का दूसरा वीडियो लेके आए हैं, जो कि 17 April से 23 April तक के जितने भी करंट अफेयर हैं, जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, उन सभी को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप किसने जीती है? तो इसका जवाब है तमिलनाडु ने। जो इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप है वो तमिलनाडु ने जीती है। इसके तमिलनाडु के कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट जो हैं, ये सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, ये तमिलनाडु का ही टाइगर रिजर्व है। इसने टी एक्स टू पुरस्कार जो है वो जीता है। भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र थूथुकुडी में स्थापित किया गया है। ये नाम आप याद रखें, थूथुकुडी। यहाँ पर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र जो है स्थापित किया गया है। उसके बाद है मछली उत्पादन में शीर्ष राज्य का स्थान। तो पहले गुजरात था इसमें, लेकिन तमिलनाडु ने गुजरात को पीछे कर दिया है और अब तमिलनाडु मछली उत्पादन में शीर्ष पर है। इसके बाद है हाल ही में हुनर हाट का चालीसवां संस्करण कहाँ शुरू किया गया है? तो जो हुनर हाट है इसका चालीसवां संस्करण मुंबई में शुरू किया गया है। अब ये हुनर हाट क्या है? तो ये है हुनर हाट देश भर के शिल्पकारों और कारीगरों को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए है, यानी कि जो शिल्पकार और कारीगर है उनको हुनर हाट रोजगार प्रदान करता है। हाल ही में किसे मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है प्रभात पटनायक को। ठीक है, किसे किया गया है? प्रभात पटनायक को। हाल ही में खबरों में रहा नेपच्यून मिसाइल सिस्टम किस देश से संबंधित है? तो ये नेपच्यून मिसाइल सिस्टम जो है ये यूक्रेन से संबंधित है। इसके बाद है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में हनुमान जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया है? तो इन्होंने ये किया है गुजरात में। ऐसी चार प्रतिमाएं लगाई जाएंगी देश के चारों कोनों में, जिसमें से हिमाचल प्रदेश में ये स्थापित कर चुके हैं और अब ये गुजरात में की गई है 108 फीट ऊंची हनुमान जी की प्रतिमा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने 14 April को समानता दिवस मनाने की घोषणा की है? तो ये की है तमिलनाडु सरकार ने। ठीक है, कौन सी सरकार ने? तमिलनाडु सरकार ने 14 April को समानता दिवस मनाने की घोषणा की है।
हाल ही में रचना सचदेवा को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? जो रचना सचदेवा हैं उन्हें कौन से देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है माली में। ठीक है, कौन से देश में किया गया है? माली में। हाल ही में किसने देश के छात्रों को एक साथ दो डिग्री करने की अनुमति दी है? यानी कि कौन सी जो संस्था है उसने देश के छात्रों को दो डिग्री एक साथ करने की अनुमति दी है? तो वो दी है यूजीसी ने। आज से पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब यूजीसी ने दो डिग्री एक साथ करने की अनुमति दे दी है। हाल ही में रेणु कर्नाड को किस बैंक बोर्ड के निदेशक के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है एचडीएफसी बैंक के बोर्ड निदेशक के रूप में। अब एचडीएफसी बैंक की बात आई है तो हम इसके बारे में देखते हैं इसकी स्थापना कब हुई थी। तो ये हुई थी 1994 में, यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है मुंबई में। इसके बाद है हाल ही में एनएचपीसी कहाँ हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगी? जो एनएचपीसी है वो कहाँ पर हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगी? तो वो करेगी हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस का जवाब क्या होगा? हिमाचल प्रदेश। अब हिमाचल प्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जिनके बारे में हम देख लेते हैं। पहला पूर्ण रूप से कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण वाला राज्य बना है। जो टीकाकरण का राज्य बन गया, पूरा राज्य जिसमें टीकाकरण हो गया है, वो कौन बना है? हिमाचल प्रदेश। उसके बाद है पहला जैव विविधता पार्क हिमाचल प्रदेश के मंडी नामक स्थान पर बना है। इसके बाद है सौ प्रतिशत घरों में एलपीजी कनेक्शन वाला राज्य बना है। हाल ही में किस मंत्रालय ने ई दार पोर्टल विकसित किया है? जो ई दार पोर्टल है वो किस मंत्रालय ने विकसित किया है? तो ये किया है सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने। कौन से मंत्रालय ने? सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने ई दार पोर्टल विकसित किया है। इसके बाद है विश्व विरासत दिवस, या फिर हम इसको विश्व धरोहर दिवस भी बोल सकते हैं, कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 18 अप्रैल को। विश्व विरासत दिवस या फिर विश्व धरोहर दिवस या वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल को। हाल ही में आई वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में गरीबी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो इसमें आई है 12.3 प्रतिशत की गिरावट। ठीक है, कितनी आई है? 12.3 प्रतिशत की। ये थी 2011 में, और ये जो रिपोर्ट आई थी 10.2 प्रतिशत ये आई थी 2019 में। और इन दोनों के आंकड़ों का संशोधन करके अब बताया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसमें कितनी गिरावट आई है? 12.3% की। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने WHO global centre for traditional medicine की आधारशिला कहाँ रखी है? जो WHO global centre for traditional medicine है, इसकी आधारशिला कहाँ रखी है? तो वो रखी है गुजरात में। अब गुजरात के कुछ important fact. Gujarat high court में देश की पहली न्याय घड़ी लगी है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि देश की पहली न्याय घड़ी कहाँ लगी है तो वो लगी है गुजरात हाई कोर्ट में। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का उद्घाटन गांधीनगर में किया गया है। नीति आयोग के राज्य ऊर्जा जलवायु सूचकांक में गुजरात सबसे ऊपर है। गुजरात के बनासकांठा जिले में भारत पाक सीमा पर, भारत और पाकिस्तान की सीमा पर नडाबेट में सीमा दर्शन परियोजना का उद्घाटन किया गया है। ये कुछ गुजरात के इम्पोर्टेंट फैक्ट थे। इसके बाद है, हाल ही में भारत विज्ञापन मानक परिषद की नई सीईओ कौन बनी है? जो भारत विज्ञापन मानक परिषद है इसकी सीईओ कौन बनी है नई? तो वो बनी है मनीषा कपूर। कौन बनी है? मनीषा कपूर, भारत विज्ञापन मानक परिषद की। हाल ही में किस देश ने कृषि आयात को निलंबित किया है? जो कृषि आयात है उसको निलंबित कर दिया है, तो वो किसने किया है? इंडोनेशिया ने। ठीक है, कौन से देश ने? इंडोनेशिया ने। हाल ही में बीआरओ लद्दाख को किस राज्य से जोड़ने वाली दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग का निर्माण करेगा? जो बीआरओ है वो लद्दाख को कौन से राज्य से जोड़ने के लिए दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग का निर्माण करेगा? तो वो करेगा हिमाचल प्रदेश से। ठीक है, हिमाचल प्रदेश से लद्दाख को जोड़ने के लिए दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग का निर्माण करेगा, और वो कौन करेगा? तो वो करेगा बीआरओ। हाल ही में कहाँ शिक्षा गीत इरादा कर लिया है हमने रिलीज हुआ है? जो शिक्षा गीत है इरादा कर लिया है हमने, ये कहाँ रिलीज हुआ है? तो ये हुआ है दिल्ली में। आपसे शिक्षा गीत भी पूछा जा सकता है कि दिल्ली में कौन सा शिक्षा गीत जो है रिलीज हुआ है, तो इरादा कर लिया है हमने। हाल ही में एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? जो एल रूट सर्वर है वो प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो बना है राजस्थान। हाल ही में राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया गया? तो जो राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस है वो कब मनाया गया? वो मनाया गया है 21 अप्रैल को।
ठीक है, हाल ही में किसने स्मृति हांडा को मुख्य संसाधन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? जो स्मृति हांडा है उनको मुख्य संसाधन अधिकारी के रूप में किसने नियुक्त किया है? तो वो किया है भारत पे ने। जो भारत पे है इसने स्मृति हांडा को मुख्य संसाधन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है। हाल ही में विभिन्न भाषाओं के लिए डिजिटल ऑनलाइन पुस्तकालय ई किताब कोश कहाँ लॉन्च हुआ है? जो ई किताब कोश है वो कहाँ लॉन्च हुआ है? तो ये हुआ है जम्मू कश्मीर में। और ये किस काम आएगा? तो ये विभिन्न भाषाओं को जो सीखने का ऑनलाइन जो पुस्तकालय है इसके काम आएगा, यानी कि हम इसमें विभिन्न भाषाएं सीख सकते हैं। अब जम्मू कश्मीर से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। भारतीय रेलवे द्वारा देश का पहला cable rail bridge Jammu Kashmir में बनाया जाएगा। बैंगनी क्रांति या फिर ओरमा मिशन के तहत लेवेंडर की खेती को रामवन, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है, वहां शुरू किया जाएगा। सहभागिता मंच किसने लॉन्च किया है? तो वो किया है मनोज सिन्हा ने। हाल ही में स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी बगसीर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? जो स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है बगसीर, इसका उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका हुआ है मुंबई में। ठीक है, बगसीर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? मुंबई में। और ये कौन सी श्रेणी की है? तो ये है स्कॉर्पियन श्रेणी की। हाल ही में भारत फ्रांस संयुक्त कर्मचारी वार्ता का बीसवां संस्करण कहाँ पूरा हुआ है? तो ये हुआ है पेरिस में। हाल ही में दिल्ली के नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? तो जो दिल्ली है इसके नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? तो वो हुए हैं नरेश कुमार। कौन हुए हैं? नरेश कुमार। अब दिल्ली से जुड़े हुए कुछ important fact, school health clinics का उद्घाटन दिल्ली में किया गया है। अब दिल्ली में स्कूल हेल्थ क्लिनिक्स भी खोल दिए गए हैं। राज्य की पुलिस ने अपना पहला पॉडकास्ट किस्सा खाकी का लॉन्च किया है। ई कचरे से निपटने के लिए देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी गई है। जब ई कचरे से निपटने के लिए पूछा जाए कि कौन कौन से स्थान पर ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी मिली है, तो वो मिली है दिल्ली में। अगर आपसे ऐसा पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा ई कचरा कहाँ होता है, तो वो होता है चीन में। ठीक है, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे प्रतिभागियों के लिए जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना शुरू की गई है। कहाँ शुरू की गई है? दिल्ली में। हाल ही में विनाशकारी उपग्रह पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बना है। जो विनाशकारी उपग्रह है उसके ऊपर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन सा है? तो वो है अमेरिका। हाल ही में सैन्य अभियान का अगला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? जो सैन्य अभियान है उन उसका अगला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है मनोज कुमार कटियार को। ठीक है, किसे किया गया है? मनोज कुमार कटियार को। भारत के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं?
अजय कुमार सूद को। किसे बनाया गया है? अजय कुमार सूद को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए इस वीक के थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, आपकी कोई भी क्वेरी है आप उसे कमेंट कीजिए। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो हमें सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।